दिन के शुरुवात में जो समागरी जीव या वैक्ती हम देख लेते हैं, हमारा दिन उसी के अनुकूल हो जाता है। अता दिन का शुभारंब हमेशा मंगालिक वैक्ती समागरी जीव या दृष्य से करना चाहिए। हमारे हाथों में आक्षए उर्जा होती है, इसलिए बिस्तर से उठने के बाद सबसे पहले अपने हाथों को देखना चाहिए और शुभ और सरल मंत्र बोलना चाहिए। आईए हम सब जानते हैं कि कौन सी वो बाती है जिन से सुबह सुबह बचना चाहिए। कुछ लोगों को सुबह उठते ही अपनी चेहरों को आईनी में देखनी की आदत है, ऐसा करना अशुभ माना चाहिए। सुबह उठकर पर शाई देखने से भी बचना चाहिए, फिर चाहिए वो खुद की हो या दूसरों की। चाहिए देखने पर दुरभाग्य बना रहता है, चाहिए देखने से उस मनुष्य में डर, तनाव और भ्रम बढ़ता है। सुबह सुबह अगर आप किसी कुट्टे को घर के बाहर लड़ाई करते हुए देखते हैं, तो इसे अशुभ माना जाता है। जानवरों के फोटो भी नहीं देखने चाहिए, कहते हैं कि इससे दिन भर विवाद और उल्चनों में बना रहता है, इसलिए अपने कमरे में जानवरों के फोटों ना लगाएं। सुबह तेल लगे हुए बरतन देखने से आपका पूरा दिन खराब हो जाता है, इसलिए संबह ओ तो रात के समय ऐसे चीज को दूर रखकर सोएं। सुबह इस परकार के अशुब मानी जाने वाले समागरी से बचना चाहिए, अकबार में भी सबसे पहले हल्क के फुगल की समागरी वाले खबरी पढ़ना चाहिए, सुबह मुबाइल देखने या सोशल मीडिया पर जाने से भी बचें। ना जाने कौन से नकारात्मक आपको दिन भर उलजाए रख सकती है, सुबह सुबह ऐसी तस्वीरे देखें जो आपके मन में सकारात्मक प्रभाव डाले जससे नारियल, शंक, मोर, हंस या फूल।